Hello guys, welcome to achieveias. My name is Ayush Methi. Ancient history की NCERT सीरीज हम कर रहे थे, थर्ड लेक्चर होगा ये। ट्वेल्थ क्लास की N C R, N C E R T की Ancient History की बुक हम पढ़ रहे थे, थीम 1 हम पढ़ रहे थे। थर्ड लेक्चर है ये, हड़प्पन सिविलाइजेशन वाला चैप्टर इसके बाद ख़त्म हो जाएगा। तो लास्ट में जाते जाते मैं आपको इसमें, इस चैप्टर में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें भी बताऊंगा, NCERT में से ही नहीं बल्कि अलग-अलग सोर्सेज से भी बताऊंगा। एक बार पढ़ लेते हैं। The end of civilisation NCERT में अभी इसके बाद इस चैप्टर में जो है वो काम का नहीं है, सिर्फ ये पेज में जो है वो काम का है। उसके बाद मैं आपको अलग सोर्सेज से बताऊंगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। 1800 बीसी तक आते आते एक चीज़ पता चलने लग गई कि मैच्योर जो हड़प्पन साइट्स थी कुछ रीजन्स में, जैसे चोलिस्तान हो गया, अबेंडन कर दी गई है, यानी अब डिक्लाइन हो गया है वहाँ पे पॉपुलेशन का। अब पॉपुलेशन सेटल हो रही है दूसरी जगह, दूसरी जगह सेटल हो रही है, एक्सपेंशन हो रहा है नए सेटलमेंट्स में। कहाँ पे? गुजरात में, हरियाणा में, वेस्टर्न यूपी में। और कुछ जगह तो फ्यू हड़प्पन साइट्स ऐसी थी जो 1900 बीसी तक ऑक्यूपाई करी गई, यानी अचानक से उसमें शिफ्ट नहीं हुआ पॉपुलेशन का, लेकिन, अ, एक मटेरियल कल्चर में गिरावट आनी शुरू हो गई कि जो एक खासियत थी हड़प्पन सिविलाइजेशन की, वहाँ के जो weight, seals, special beads, writing, long distance trade, craft specialisation, ये सब डिसअपियर हो गए। ठीक है, मटेरियल कल्चर में ट्रांसफॉर्मेशन आना संकेत था कि हड़प्पन सिविलाइजेशन का डिक्ल-, डिक्लाइन शुरू हो गया। कुछ ही मटेरियल अब कुछ ही चीज़ें बनाने में यूज़ में आने लगे। हाउस कंस्ट्रक्शन जो टेक्निक्स थी वो डेटरेट हो गई। लार्ज पब्लिक स्ट्रक्चर्स अब नहीं बनाए जाते थे। हालांकि हड़प्पन सिविलाइजेशन में ऐसे टेम्पल्स और पैलेसेस नहीं थे, लेकिन जो पब्लिक स्ट्रक्चर्स थे जैसे ग्रेट बाथ हो गया, ये नहीं बनाए जा रहे थे, है ना। और कहीं ना कहीं ये चीज़ पता चल गई थी कि अब एक रूरल वे आ गया लाइफ का, रूरल वे ऑफ लाइफ, जिसमें आप लेट हड़प्पन या सक्सेसर कल-, कल्चर्स भी से कह सकते हो। ये चेंजेस आए कैसे? कोई तो वजह इनके पीछे की होगी। तो वो वजह कई सारे एक्सप्लेनेशंस, कई सारे थ्योरीज के रूप में कई सारे हिस्टोरियंस ने दी है। कोई कहता है कि क्लाइमेट चेंज है, कोई कहता है डिफोरेस्टेशन है, कोई कहता है फ्लड बहुत ज़्यादा आई, कोई कहता है कि भाई रिवर सूख गई, कोई कह रहा है कि ओवर यूज़ हुआ लैंडस्केप का। तो ये कोजेज जनरली आप ऐसे नहीं कह सकते कि हर जगह फ्लड ही आ गई तो ख़त्म हो गया, किस जगह फ्लड आई होगी, किस जगह रिवर सूख गई होगी। तो ये जो कॉजेज हैं ये आप कुछ सेटलमेंट के लिए कह सकते हो, लेकिन एंटायर सिविलाइजेशन का कोलैप्स हो जाना इन कॉजेज से विश्वास नहीं होता जल्दी से इस चीज़ पे। तो ऐसा लगता है कि, अ, एक सील्स का जब डिसअपीयरेंस हुआ, स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट का जब डिसअपीयरेंस हुआ, पोएट्री का, बीट्स का जब डिसअपीयरेंस हुआ, तो पूरा इंटायर सिविलाइजेशन जो है कोलैप्स होना शुरू हो गया, शिफ्ट हो गया। स्टैंडर्डाइज वेट सिस्टम, वेट सिस्टम था, हमने पढ़ा था ना कि डेसिमल सिस्टम भी यूज लिया जाता था, तो स्टैंडर्डाइज जो वेट सिस्टम था उसे लोकल वेट्स यूज करने लग गए, सिटीज़ अबेंडन होने लगे। मैंने कहा ना रूरल वे ऑफ लाइफ शुरू होने लग गई। नई सिटीज़ अलग रीजन में बहुत सालों बाद निकल के आई, एक मिलेनियम के बाद निकल के आई नई सिटीज़, ठीक है। तो इस तरीके से हड़प्पा का हड़प्पा का डिक्लाइन, डिक्लाइन शुरू हुआ और बहुत सारे हिस्टोरियंस ने थ्योरीज दी हैं जिनके बारे में हम पढ़ेंगे। ये लेट हड़प्पन साइट्स हैं, ये देखिए कंपेयर कीजिए, जब हमने पहली बार मैप देखा था अर्ली हड़प्पन साइट्स का या मैच्योर का, और अब लेट देखिए कितने सेटलमेंट्स बिखर, मतलब है ही नहीं, ख़त्म हो गए हैं, है ना। इंदस नदी के पास देख लो, झुक्कर के पास देख लो, हम्म, मतलब यहाँ पे देख लो आप, इस जगह देख लो, रंगपुर में देख लो, ठीक है। तो यहाँ पे एकदम जो सेटलमेंट से स्कैटर हो गए हैं और यहाँ से निकल गए हैं, यहाँ पे है ही नहीं, मतलब सिटीज़ को अबेंडन कर दिया गया है, अब रूरल वे ऑफ लाइफ आ गई है। ये एक बुक है पूनम दलाल दहिया की, ठीक है। यूजुअली मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ NCERTs और आर एस शर्मा या तमिलनाडु एन सी आर, तमिलनाडु की टेक्स्ट बुक के अलावा Ancient History पढ़ने के लिए, लेकिन कुछ चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है तो NCERT से ज़्यादा आपको इसमें डिक्लाइन ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन या कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स के बारे में मिल जाएगा, तो बेहतर होगा अगर हम इसके बाद इसमें से भी कुछ पढ़ लें। देखो मैंने कहा ना कि कई सारी थ्योरीज निकल के आई कि कैसे डिक्लाइन हुआ हड़प्पन सिविलाइजेशन का, तो उनमें से कई सारी थ्योरीज आई और वो थ्योरी कौन-कौन सी थी और किसने दी, ये इंपॉर्टेंट है। तो कह रहे हैं कि आर्यंस ने इन्वेजन किया, जो आर्यंस आए थे, अभी जब आप वैदिक एज पढ़ोगे तो पता चलेगा आर्यंस के बारे में। आर्यंस आए थे, उन्होंने इन्वेड किया, लोगों को मार दिया, तो आर-, आर्यन इन्वेजन ये दिया था व्हीलर और गॉर्डन ने। इकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस हुआ, ये दिया फेयर चाइल्ड ने। रिवर कोर्सेज में चेंज हो गया, ये डेल्स, एम एस वर्ड्स और एच टी लैम्ब्रिक ने। रेनफॉल में कमी आ गई, स्टीन ने। फ्लड आया, मैके और एस आर राव ने। घगर नदी सूख गई, एरिडिटी बढ़ गई, सूखा बढ़ गया, डेजर्ट में एक्सपेंशन हो गया, डेजर्टिफिकेशन हो गया, डी पी अग्रवाल और सूद ने। अर्थक्वेक राइकेस और डेल्स ने। नेचुरल कैलमिटीज के आर कैनेडी ने। हालांकि ये एक एक चीज़ रटने की जरूरत नहीं है, बस रीड मार लो, क्वेश्चंस कभी ऐसे आए नहीं है इन पे, लेकिन पढ़ लेना बेहतर है।
NCERT के हर चैप्टर के लास्ट में ना टाइमलाइन है, तो टाइमलाइन ना पढ़ लिया करो, छोड़ा मत करो। तो ये देखो टाइमलाइन देखो, two million before present B P, वही बी सी, लोअर पैलियोलिथिक अस्सी हज़ार बी पी मिडिल पैलियोलिथिक, फिर अपर पैलियोलिथिक आया, फिर मेसोलिथिक आया, फिर नियोलिथिक आया, चैल्कोलिथिक आया, हड़प्पन सिविलाइजेशन आई, फिर आपके जो आयरन एज है वो आया, है ना। तो ये ध्यान रखना। और जो डिस्क एक्सकेवेशंस हुए, जो डिस्कवरीज हुई, उनकी भी टाइमलाइन याद रखिए। जैसे अठारह सौ पचहत्तर में अलेक्जेंडर कनिंघम की जो आपके अलेक्जेंडर कनिंघम के मैंने आप, आपको बताया था अलेक्जेंडर कनिंघम के बारे में, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैंने पहली वीडियो में बताया था। तो इनकी रिपोर्ट है अठारह सौ पचहत्तर में सबसे पहले। फिर 1921 में एम एस वत्स ने हड़प्पा में एक्सकेवेशन शुरू कर दिया 1921 में। 1925 में मोहनजोदारो में एक्सकेवेशन शुरू हो गया। 1946 में व्हीलर ने हड़प्पा में खुदाई शुरू कर दी। 1955 में एस आर राव ने लोथल में कर दी, व्हीलर हड़प्पा में और एस आर राव लोथल में। 1960 में बी एल लाल और बी के थापर ने कालीबंगन में शुरू कर दिए। ध्यान रखना, ये जो नाम है, खुदाई कहाँ हो रही है ये याद रखना, ठीक है। व्हीलर ने हड़प्पा में की, राव ने लोथल में की और थापर और लाल ने कालीबंगा में की। एम आर मुगल बहा बहावलपुर में की इसने, ये कुछ का ज़्यादा काम का नहीं है। और आर एस बिष्ट ने 1990 में धोलावीरा में एक्सकेवेशन शुरू कर दिया। तो टाइमलाइन याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, बेहतर रहेगा। क्रोनोलॉजी से अक्सर सवाल पूछे जाते हैं। हड़प्पा का ये वाला चैप्टर हमारा ख़त्म होता है, इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इसके बारे में बता देता हूँ। ये वही बुक है जिसके जिससे हमने अभी पढ़ा कि कौन कौन सी थ्योरीज आई थी हड़प्पन सिविलाइजेशन की डिक्लाइन में। तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो हर बुक में आपको नहीं मिलेंगे, तो एक बार पढ़ लेते हैं इनको। बंट ब्रिक्स हड़प्पा में और ड्राइड ब्रिक्स इजिप्ट में मिली थी, ठीक है। बेक्ड ब्रिक मिली थी मेसोपोटामिया में और सुमेरिया में, है ना। हड़प्पन सिविलाइजेशन के टाइम पे सिंध और राजस्थान डेजर्ट एरिया नहीं थे जैसे आज है, ये ध्यान रखना। आज राजस्थान जो डेजर्ट एरिया है, हड़प्पन सिविलाइजेशन के टाइम पे राजस्थान डेजर्ट एरिया नहीं था। ग्रेट बाथ में रिचुअल बाथिंग हो, होती थी। और जो सुमेरियन जो सिटीज़ थी, जो कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन थी सुमेरियन की, तो वहाँ पे भी फूड ग्रेन्स सेम प्रोड्यूस होते थे और वही जो हड़प्पन्स एनिमल डोमेस्टिक करते थे वही ये भी करते थे।
है ना। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मेसोपोटामियन सिटीज़ में नहीं मिलती और दूसरी सिविलाइजेशन में मिलती हैं, है ना। हड़प्पन्स व्हील का इस्तेमाल जानते थे पर स्पोक्ड व्हील नहीं था। स्पोक्ड व्हील होता है जिनमें वो पहिए में वो नहीं लगे रहते हैं वो डंडे से, ठीक है। जैसे अशोक चक्र में वो चौबीस चक्र चक्र चक्र, है ना, चक्र से याद कर लो कि जैसे वो स्पोक्ड व्हील होता है, चक्र नहीं होते हैं जिनमें डंडे नहीं होते हैं, है ना, स्पॉक्स। तो स्पॉक्स जो है वो नहीं थे, व्हील का यूज़ ये लोग जानते थे। और कोई रिलीजियस स्ट्रक्चर, कोई टेंपल नहीं था। ये क्वेश्चन आया हुआ है यूपीएससी में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि बहुत सारे रिलीजियस बड़े बड़े स्ट्रक्चर या पैलेसेस पाए गए थे हड़प्पा में। नहीं, नहीं पाए गए थे। ग्रेट बात तो मिला था जो मिला था, लेकिन वो भी अभी कंफर्म नहीं हुआ है कि रिलीजियसली ही उसका यूज़ होता था। एक थ्योरी है कि रिचुअल बात के लिए यूज़ होता था, लेकिन हम कंप्लीटली ये नहीं कह सकते कि रिलीजियस स्ट्रक्चर ही था। ये है कि कोई प्रीस्ट रूल नहीं करते थे जैसे मेसोपोटामिया में करते थे, तो हड़प्पा में ऐसे कोई प्रीस्ट नहीं थे। हड़प्पा में वो प्रोटोशिवा आपको सील मिल जाएगी पशुपति महादेव की, लेकिन आप कह नहीं सकते हो कंफर्म कि वो प्रीस्ट थे और वो पूरी तरीके से राज करते थे। अब बीर्डेड प्रीस्ट जो आपको मिला था, बीर्डेड पृष्ठ की जो पृष्ठ की जो आपको स्कल्पचर मिली थी। हड़प्पन्स के पास कोई वीपन नहीं थे ऐसे लार्ज स्केल पे। कई बुक्स में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि वीपल्स वीपन्स मिले थे, लेकिन ऐसे युद्ध करने की स्थिति वाले जो है वीपन नहीं थे। डिफेंस के लिए, डिफेंड करने के लिए हो सकता है कि इनके पास कुछ वीपन्स हो। ट्रीज, एनिमल्स, ह्यूमन बीइंग्स इनकी पूजा करते थे, लेकिन गॉड को टेम्पल्स में नहीं रखा जाता था, जैसे उनकी इजिप्ट और मेसोपोटामिया जो बगल में सिविलाइजेशन चलती थी वहाँ होता था। फीमेल टेराकोटा फिगर ज़्यादा थे मेल फिगरिन से, female terracotta figures male terracotta figure से ज़्यादा थे। Harappan culture bronze age culture भी कहते हैं, लेकिन ब्रॉन्ज लिमिटेड स्केल पे था, ध्यान रखना सुपर इंपॉर्टेंट। हड़प्पन कल्चर को ब्रॉन्ज एज कल्चर कहते हैं, लेकिन ब्रॉन्ज लिमिटेड स्केल पे था और स्टोन का इस्तेमाल ज़्यादा करते थे ये, ठीक है, स्टोन का इस्तेमाल ज़्यादा करते थे, ये ध्यान रखना। ब्रॉन्ज एज कल्चर कहने के बावजूद भी स्टोन का इस्तेमाल ज़्यादा करते थे। रागी और फिंगर मिलेट्स नहीं मिले हैं नॉर्थ इंडिया में हड़प्पन साइट में कहीं भी। ये हमने एनसीईआरटी में पढ़ा था। शोरतुगई हड़प्पन ट्रेडिंग पोस्ट थी अफगानिस्तान में, जो अच्छा खासा ट्रेड होता था, यहाँ से कॉन्टैक्ट बनते थे मेसोपोटामिया इजिप्ट की सिविलाइजेशन के साथ। अब अपन ने इस चैप्टर में प्री हड़प्पन, मैच्योर हड़प्पन, इतनी ज़्यादा जो टर्म्स का इस्तेमाल किया, तो ये प्री हड़प्पन फेज और मैच्योर हड़प्पन साइट्स कौन सी थी? प्री हड़प्पन थी कोटडिगी, अमरी हड़प्पन, कालिंगन, कालीबंगन, बनावली। मैच्योर फेज में थे हड़प्पा, मोहनजोदारो और चान्होदारो और कालीबंगन। ये ये जो हड़प्पन है, कालीबंगन है, ये मैच्योर फेज तक भी गई, ठीक है, ये ध्यान रखना। बाकी सब डिक्लाइन होना शुरू हो गया।
एक बार हम कंपैरिजन कर लेते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन और इजिप्टियन सिविलाइजेशन का। मैं फिर से कह रहा हूँ ये बुक ज़्यादा काम की नहीं है आपके यूपीएससी के लिए, लेकिन जो टेबल्स इसमें दे रखी हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके लिए मैं आपको इसमें बता रहा हूँ। एक साथ आप इसको पढ़ने बैठ जाओगे, मल्टीपल सोर्सेज फॉलो करोगे तो रिवीजन नहीं कर पाओगे। जो काम का होगा मैं आपको बता दूंगा। हड़प्पन में प्लान टाउन्स थे, चेस बोर्ड सिस्टम था, एक्सीलेंट ड्रेनेज सिस्टम था। इसमें टाउन्स बस ग्रो हो रहे थे, ज़बरदस्ती कोई प्लान्ड सिस्टम नहीं था यहाँ पे। अब मैंने Telegram पे कल परसों एक क्वेश्चन डाला था, उसमें मैंने लिखा था कि जो ड्रेनेज सिस्टम है और जो टाउन्स हैं वो यूनिक थे लार्जर सेटलमेंट्स पे, जो हड़प्पा की लार्जर सेटलमेंट्स हैं उन पे यूनिक थे। तो बहुत सारे बच्चों ने इस पर हाँ कर दिया कि बोथ ऑफ देम दोनों सही है, ड्रेनेज सिस्टम भी और जो सिटीज़ जो आपके टाउन प्लानिंग थी, ड्रेनेज सिस्टम था और टाउन प्लानिंग थी, ये यूनिक थी लार्जर सेटलमेंट्स में। देखिए लार्जर सेटलमेंट्स में यूनिक नहीं थी, स्मॉलर में भी पाई गई थी, तो इससे कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है। तो और रेक्टेंगुलर हाउसेस थे, ये हमने पढ़ी रखा है, वेल्स थे, स्टेयरवेज थे, सीढ़ियाँ थी। यहाँ ऐसा नहीं था, इजिप्ट में या मेसोपोटामिया में ऐसा नहीं था। खुद की पोट्री थी, सील्स थी, ऐसा यहाँ नहीं था। खुद की टाइपिकल स्क्रिप्ट थी, लेकिन आ, कोई मिलती जुलती नहीं थी इजिप्टियन और मेसोपोटामियन स्क्रिप्ट से। मेसोपोटामिया की भी एक खुद की स्क्रिप्ट थी, इजिप्टियन स्क्रिप्ट भी थी, डेसिफर की जा चुकी है, लेकिन तो ये स्क्रिप्ट का ध्यान रखा जाए। हड़प्पा में जो स्क्रिप्ट है वो डेसिफर नहीं हुई है अभी तक, और मेसोपोटामिया और इजिप्ट की जो स्क्रिप्ट है वो डेसिफर हो चुकी है और कई सारी चीज़ें पता लग चुकी है इनके बारे में। स्क्रिप्ट हड़प्पा में जो है सील्स पे देखी गई, सील्स पे भी लिखे जाते थे स्क्रिप्ट्स वगैरह, नाम वगैरह। अपन ने पढ़ा था कि right to left, left to right दोनों था, लेकिन मोस्टली राइट टू लेफ्ट था। और उसकी वजह भी हमने पढ़ी कि जब हमने डेसिफर ही नहीं किया, स्क्रिप्ट डेसिफर ही नहीं किया हमने कि क्या लिखा हुआ है, तो हमें पता क्या चला कि राइट टू लेफ्ट लिखते थे वो लोग मोस्टली। तो वो भी मैंने वीडियो में बताया, सेकंड लेक्चर में आप देख सकते हैं। और मेसोपोटामिया के जो लोग थे वो क्ले टैबलेट्स पे लिखते थे, और इजिप्टियंस जो है वो रीड्स के पेपर शीट्स थी उन पे लिखते थे। 1900 बीसी के बाद इनका कोई एग्जिस्टेंस दिखा नहीं, ये 1900 बीसी के पास भी एग्जिस्ट करते गए। इनका वाइडर एरिया था हड़प्पा वालों का, इनका हड़प्पा से कम एरिया था, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने कवर कर ली है, बहुत कम समय में कर ली। इन चीज़ों को समझाने भर में ही कम से कम एक घंटा लग जाता है, लेकिन ये सोर्स अच्छा मिला, इसको लिख लीजिए, टेबल जो मैंने बताया उसको पढ़ लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Good bye.